पीलिंग्स या जिनको जानवरों के बारे में भी थोड़ी फीलिंग्स है और अगर आप उन्हें हर्ट करते हैं तो ये उस इंसान के रिलिजन के प्रती जाना है तो मेरा ये मानना है कि भगवान कुछ नहीं है सिर्फ एक उनिवर्सल ब्रदरुट का माद्यम है ताकि एक भगवान को हम पूजें या इबादत करें और इसके थुरू हम यूनाइट हो जाएं तो मेरा सवाल ये है कि हम हमेशा भगवान को इस तरह तोलते हैं कि उसे इनसान की तरह फीलिंग्स हैं वो मैंने सजा देता है, हमें reward करता है पर हमारे अलावा इस universe में मैं उस word में stress करूँगा universe में जानवर भी हैं जिनका काम इस भगवान के बिना चल रहा है और वो भी इस सुरुष्टी का हिस्सा है तो इस universal brotherhood में उनके प्रती हमारी भावना है के बारे में कुछ जिक्र हो और मैं जाना चंग हो कि क्या pantheism इसका एक solution नहीं है क्योंकि इसमें हम किसी एक individual को worship नहीं करते जैसा कि Judaism में कहा गया कि I am a jealous God और एक jealous एक ऐसा emotion नहीं है जिसे हम पूच सकें मेरे हिसाब से पर अगर हम pantheism को एक solution माने तो ये एक ऐसी चीज़े जो हमेशा रही है पेड हमेशा रहे है ये universe हमेशा रहा है और जबकि धारणाए definitions भगवान की हमेशा बदलती रही है तो अगर हम God को constant के रूप में देखना चाते हैं और इसे एक माध्य मनाना चाते हैं आपसी भायचारेगा आलमी भायचारेगा तो क्या pantheism इसका एक solution नहीं है बैसर में सवाल पूचा कि universal brotherhood हम सिर्फ इंसानों तक मेहधू दे रहे है क्या जानवर में जान नहीं है और ये भगवान को हमने खुद बनाया ताके आलमी भायचारा रहे लेकिन क्या pantheism इसका solution नहीं है कि भगवान को हम दुस्रे रूप में देखे बाई साब का अच्छा सवाल है सवाल के दो हिस्से है पहला एक हिस्सा है कि यूनिवर्सल ब्रेदरोड सिर्फ मेहदूद इनसानों तक क्यों जानवर पेड़ बोदों को क्यों नहीं लिया गया दूसा सवाल क्या pantheism इसका solution नहीं है पहले सवाल का जवाब कि यूनिवर्सल ब्रेदरोड आलमी भायचारा कि अंदर हम बाकी जीवित चीजों को क्यों नहीं लेते अगर लेंगे तो जीना ही मुम्किन नहीं है अगर हम लेंगे बाकी जीवित चीजों को हम आलमी भायचारे में लेंगे तो आपको यहां खड़े रेना भी मुम्किन नहीं है पांच मिनिट तक कि क्यों मैं बोलू ना कि मैं डॉक्टर हूं भाई चारा का एक उसूल है कि दूसरे भाई का गतल मत करो उसूल है कि ने ठीक है आप सांस ले रहे अभी सांस ले ना आप जब सांस लेते लाखों जर्म्स का गतल कर रहे हैं आप कैसे भाई ये लाखों लोग का गतल कर रहे जीने के लिए तो इसलिए भाईचारे का डेफिनिशन जरा हम बराबर तोर से समझ लें फिर हम डिसकस करें क्यूंकि अगर आप कहें कि हर जीवित चीज मेरे भाई है तो आप भाईचारे के खिलाफ कोई भाईचारे में ये नहीं है कि दूसरों का कतल करो अपने आपको जिंदा र लिए मोमिन की मिसाल है वाइक मुशलिम की दूस्जार तो सहाबा सोचते है कियो एक खजूर का दर्ख्त पाम ट्री को मुस्लिम कहें समझ में नहीं उनको आज हम जानते हैं कोई भी पेड़ पाउदे जब भी बढ़ते उपर वो क्या करते हैं आजू बाजू पेड़ को हटाते हैं फिर ही बढ़ते हैं नीचे जाते हैं अपने पाउदों को रूट्स को एक्सपैंड करते हैं इसलिए आप देखेंगे कीई पैड़ क्रेक्स को तोड़ती है मजबुत करेए क्यों वो पेड़ बढ़ता है तो ग्राक हो जाता है फिर से टर्व लगाते जितना पउदा बढ़ता है जितना पेड़ बढ़ता उतना आजू-बाजू नुकसान करता है एक वाहिद दरक्त है क्म ट्री जो जितना आजू बाजू गुमते नहीं अगर आप अपने आपको बड़ा बढ़ने के लिए दूसरों को दबाएगे ये मुस्लिम नहीं तो अगर मैं मानू आपकी बात को कि हर जीवित इंसान को भाई चारा करूँ तो मुझे जीने का हखी नहीं किसी हो जीने का हख नहीं लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि हम दूसरे जीवित लोग को तकलिफ पोचा है जान बुच के इसलिए इसलाम में जब मुहम्मद सल्लाव सल्लम पैगाम दिये अरब देशों में अरब मुमालिक में तो लोग ने कहा ये कैसा इनसाने जब आलाग के रुष्द ने कहा कि उन्ट के अपट ज्यादा वगज़न मत डालो हराम है घोडे को ज्यादा तकलिफ मत दो तो लोग कहने लगे ये तो अब इनसानों की उखूकी बात कर रहाता अभी जानवरों के उकुकी बात कर रहा है अल्लाहू अल्लाहू या अल्लाहू या अल्लाहू अल्लाह कर रसुल फर्माते हैं जब एक शक्स आग उगा तो बुझाओ क्यूँ उद्धर चीटिया मर रहे है उसका मतलब जान बूच के कोई भी जीविच चीज को मारना हरा में सिर्फ अंजाने में इजादत है या जिसकी इजादत खुदा ने आपको दी है जिसकी इजादत दी है खुदा ने मिसाल के तोर पे मनुस्मिती में चैप्टर नमबर पांच श्लोका नमबर 30 में लिखा है कि खुदा ने कुछ जानवरों को बनायें खाने के लिए और किसको खुराख बनने के लिए जानवर को खाता है जिसको खुराख के लिए बनाया है तो कोई गुना नहीं है अगर आप उस जान्वऄ के कतल करते जो खाने के लिए बनाएंगा है तो आप गुना नहीं कर रहे। लेकिन समन्थी चेप्ट नम्बर पांच जो का नमब गुना नहीं करते हैं जो अनिमल कुर्बानी के लिए उसकी गुर्बानी देना गुना नहीं है ? मैं क्यों हिंदु धर्म से कह रहा हूं मुस्लिम से भी कह सकता हूं वो से वाले उसका मतलब हमें किसी को तकलीफ नहीं देना चाहिए लेकिन अगर अगर अंजाने में चलते चलते चीटी मर गई तो आप बार चले ले सकेंगे आप सास लेंगे जर्म तो अल्ला ताला ने जर्म को पैदा किया है मरने के लिए आम तोर पे तो आप गुनेगा नहीं वालों कोई जैन लोग माक्स पिंते तो भी मरते पानी को उबालते उबालने से मार रहे उबालने पानी पिके फाइदा क्या? अंदर मानने के मतले भार मान रहे हैं क्या फाइदा? एं मुम्के नहीं नहीं है लेकिन जान भूच के कोई जानवर को और एक मिसाल दूँगा हमारे खतीम जुमा नमास पढ़ाई थे कल टॉक्टर उत्मान उनने अपने खुदबे में मिसाल दी थी क्या एक आउरत थी जो बहुत बहाया थी क्या कहिए जो आम तोर पे लोगों की जीनत थी मैं लफ्द उर्दू दरा मेर कमजोर है मैं किसी को ठेसने पोजाना जाता इंग्लिश में कहेंगी नॉट विट कैरेक्टर बाज़ारी आउरत ज़रा मैं मैं इसे लफ्द ने इस्तमाल करना चाहा तो किसी को छोड़ पोचे तो वो बाज़ारी आउरत थी जो बहुत गुना करती थी लेकिन एक वक्त एक कुत्ते को पानी पिलाया तो अल्ला के रसूल फर्माते सिर्फ वो एक अच्छे अमल के वज़े से खुदा ने उसे जन्नत में दाला बाज़ारी आउरत गलत काम करती है जिना करती है एक आमाल क्या की एक कुत्ते को पानी दी इनसान को ने कुत्ते को पर अल्ला उसे जन्नत में दालता है दूसरी तरह पर एक अच्छी आउरत नेक आउरत लेकिन एक बिल्ली को बंद करती है चेन करके रखती है उसकी आजादी को कैद करती है अल्ला ताला उसको जन्न में जालता है नर्ख में जालता है इसे कहते है जानवरों के हुकुक मतलब जानवरों के भी हुकुक इसलाम में है अल्ला के रुसुल फरमाते हैं कि चिडिया की अब पढ़ेंगे कुरान में और अधिस में कई इसके पर लेक्षर तो इसलिए हम मानते हैं के जीविच चीज का हमें एथराम करना चे उसके रूल देग्विलिशन है बोलेंगे सब जीविच चीज मेरे भाई एने बैस अब बाई नहीं है अब कुछ लोग इतना करते कुटे के पीछे हर मैंने लाक रूपया करचा करते अरे गरीब लोग मर रहे लाक रूपये से दस घर हर मैंने लाक रूपया अपने पूडल के ओपर दालते हैं लाक रूपये से कमस कम दस घर तो चलेंगे ना मैंने 20 घर चलेंगे मममे में हां के इतना कदर मत करो कि उसके आदमें चेन डालो सोने की ये करो ये खाना ले क्या हो खाना ले कि आते लाग रुपे गा आप समझें ना तो इतना मत इसराफ करो इसलाम के ने से कहा गया है कि भाई चारा जो मैंने दिक्र किया बट जानवरों को भी देखो और उसके ताथ अच्छा बढ़ता करो बिना वज़े किसी जानवर का गतल मत करो ये आपका सवाल था आपका दूसरा सवाल इसके अंदरे जवाब हो गया आप कहते है कि पैंथियेजम सब को खुदा मानना इसका जवाब है उसका जवाब में कहा था हमारे भाई जो आउतार सिंग्थे ना उसने कहा था पैंथिये सब कुछ खुदा है सब कुछ खुदा है इससे क्या होता है कि सब कुछ खुदा है मतलब अगर आप सब को खुदा मानते चोर को भी खुदा मानते डाको को भी खुदा मानते खुदा का मतलब उसका कहना मानना बराबर के ने उसकी इज़त करना उसकी अबादत करना वो जो कहते है उसकी बात मानना तो आप अगर को खोड़ा बलात कर में का करेंगे तो इसी तर ये इलॉजिकल है खोड़ायक है और तरिफ उसकी इबाद़त करना चाहे और ये जो फिलोसिफी है ये फिलोसिफी जो आप बोल गिदर से आए इसे कहते हैं एंत्रोपॉर्फिजम क्या कहते हैं एंत्रोपॉर्फिजम मतलब गॉड ने हर चीज की शकल हासिल की और इसके अंदे एक फिलोसोफी है कि खुदा इतना पाक इतना नेक वो जानता नहीं कि किस तरीके से इंसान को तकलीफ होती है और इंत्रोपॉर्फिजम जे फिलोसोफी है खुदा अलग अलग चीज में शामिल होते है और कई मजब इसलाम के इलावा कोई मजब कहता है कि खुदा एक बार इंसान का रूप हासिल किया कुछ मजब कहते हैं अनेक बार और उनकी लॉजिक है कि खुदा इतना पाक, इतना नेक, इतना महान उसे पता नहीं इनसान के तकलीफ क्या है इनसान को किस चीज का बुरा लगता है इतना नेक, इतने पाक इनसान को दर्द कैसा होता है इनसान को तकलीफ कैसा होती तो ये खुदा जो नेक और पाक है जानने के लिए इंसान के उसूल क्या होना चाहिए वो इंसान का रूपधारन करते है यह फिलोसफी है एंथ्रोपोर्ट मॉर्फिसम की उपर से लगता है बहुत लॉजिकल है खुदा इतना नेक, इतना पाक इतना दयालू वो जानता ने बिचारे इंसानों की क्या तकलीफ है, क्या मजबूरी है क्या मुश्किलात है तो इंसान का रूपधारन किया लिखने के लिए क्या इंसान के लिए अच्छा है बुरा है उपर से देखे तो बहुत अच्छा लगता है लेकिन टैकिक करेंगे मन्तिक से तो एकदम ही घलत मिशाल केद्वर पर अगर मैंने एक instruction manual लिखूंगा कि DVD player को play करने के लिए DVD दालो play का बटन दबाओ, skip करने का skip का बटन दबाओ, stop करने का stop का बटन दबाओ, पाने में मत आरो खराब हो जाएगा, उपर से मत पेको खराब हो जाएगा, मुझे DVD player बनने की जरूवत नहीं, इसी तरीके से खुदा हमारा खालिक है, हमारा बनाने वाला है, हमारा पैदा करने वाला है, उसको इनसान बनने की जरूवत ही नहीं, वो क्या करता है instruction manual लिखता है, इनसान के लिए क्या अच्छा है, क्या बुरा है क्या खाना चाहिए क्या ने खाना चाहिए कैसा है बदद करना चाहिए और इस खुदा का आखरी इंस्ट्रेक्शन मैन्यूल है कुरान इस इश्वर इस भगवान इस अल्ला इस खुदा का आखरी इंस्ट्रेक्शन मैन्यूल है कुरान इस कुरान मजीद में लिखा है आपके लिए क्या अच्छा ही क्या बुरा है किस तरीके से जानवर से अच्छा बरताओं करना चे किस तरीकी से भाईचारा बढ़ना चे किस तरीकी से गरीबों की मदद करना चे सब लिखा है इसमें खुदा को खुद इंसान बनने की जरुवत ने क्योंकि वो हमारा खाले के हमारा मालिके तो इसी नहीं ये पैंथियस्म फिलोसोफिश टोटली रॉंग और वेद में किदर नहीं लिखा है आप जाएंगे दूसरी किताबों में लिखा है आप अगर देखेंगे मेरी कसेट हिंदूइजम एन इसलाम पे लेकिन वो किताबे वेद से उची नहीं है वेद में सिर्फ लिखा है तोहीद के बारे में एक खुदा के बारे में एक कमसत विप्रा भाहुदा विदानते खुदा एक है उसको नाम इलादा दे सकते आप लेकिन खुदा एक है उसकी सिफ़त आप बयान कर सकते है और वे खुदा है नात्रस्पतिमास्ती उसका कोई आक्स नहीं है ना कोई पिच्चर है ना कोई पेंटिंग है ना कोई मूर्ती है ना कोई स्टाच्यू है होब दाम से दो क्रेष्टन